प्रेगनेंसी में चाय पीना कब सही हो सकता है या चाय पीने के कितने नुकसान है या कब हमारे लिए ये नुकसान दायक साबित हो सकती है या फिर प्रेगनेंसी में हमें चाय पीनी चाहिए या नहीं पीनी चाहिए दोस्तो आज की वीडियो में हम चाई से जुड़ी इनी सवालों के जबाबों को जानेंगे तो आईए वीडियो सुरू करते हैं हलो फ्रेंस मैं हूँ दीप और स्वागत करती हूँ आप सभी का दीपासोनी.com में दोस्तो ये तो आप सभी को पता है कि जो लुक चाई और कॉफी पीते हैं उन्हें इसकी लद लग चुकी होती है क्योंकि चाई या कॉफी में कैफिन पाया जाता है जो कि आपके लिए नसे का काम करती है जब तक आप चाई या कॉफी के समय पर उसको पीते नहीं है तो आपको ठकान और सरदर जैसा मैसूस होने लगेगा क्योंकि आपको हलका नशा होने लगता है लेकिन फ्रेंज जब आप प्रेगनेंट होते हैं तब आपको अचानक कोई चाई या कॉफी छोड़ने को कहे तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे तो इसके बदले में आप एक काम कर सकती हैं दोस्तो आप अपने चाई या कॉफी की कॉटिटी को कम कर दें जब भी चाई ले एक कप की वज़ाए आधे कप ही ले या दिन में अगर आप तीन बार चाई पीती थी तो उसे घटा कर दो बार या एक बार ही कर दें यह आपके लिए आसान हो सकता है दोस्तो आपको तो यह पता ही होगा कि आप जो भी खाती या पीती हैं वे गर्ब नाल के द्वारा आपके बेबी के पीट में भी जाता है इस तरह से चाई आपके बेबी के लिए भी नुकसान दायक साबित हो सकता है दोस्तो चाय या कॉफी पीते ही आपको एनर्जी फील होती है लेकिन यह कुछ देर के लिए ही होती है इसके बाद यह आपकी कार ख्यमता को घटा देती है दोस्तो इसके जादा सेवन से आपको गर्व पात भी हो सकता है और इसके इलाबा बेवी के पिकास में भी यह बाधा पहुचाता है और मस्तिक्स में बुरा प्रभाव डालता है इस कारण से कैफिन यूगत चीजों का इस्तमाल आप कम ही करें दोस्तो आप एक दिन में 200 मिली ग्राम ही चाय ले सकते हैं यानि के एक दिन में आप दो कप चाय ही ले सकते हैं इससे अधिक चाय आपके लिए नुकसान दायक हो सकती है अब जानते हैं चाय के कुछ फाइदों के बारे में दोस्तो चाय अगर आप लिमिट में लेते हैं तो यह कभी-कभी आपके लिए फाइदे मन्द भी साबित हो सकती है जैसे कि मूड को बदलने में कभी-कभी मूड बहुत खराब होता है और अपसेट होता है ऐसे में मूड को बदलने के लिए एक अप चाय का सहारा ले सकती है अगर आपको हलकी-फूल के सर्दी जुखाम है तो आप अध्रक वाली चाय ले सकती है इससे आपको फाइदा होगा और आप दबाईयों से बच सकते हैं हलका फुलका सिर्दर्द या पुखार में दोस्तों हलके फुलके सिर्दर्द या पुखार में भी अद्रक तुलसी वाली चाय आप ले सकते हैं यह बहुत हद तक आपको आराम दे सकती है लेकिन फ्रेंस याद रखें कि सर्दियों में आप सुबह साम चाय ले सकते हैं लेकिन गड़्मियों में ना लें यह आपके और आपके बेबी दोनों के लिए ही फायदे मंद होगा दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो यूस्पुल लगी होगी अगर यूसपुल लगी है तो प्लीज लाइक और सेयर करना बिल्कुल न भूलें ऐसे ही प्रेगनेंसे से रिलेटेड जानकारे के लिए हमारे चैनल दीपासोनी.com को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में